असलाम अलेकुम मुहम्मद अब्दुल्ला फाइन क्रॉप चेमिक इंडस्ट्री मुलतान से आध के जो हमारा टॉपिक है वो है एग्रो पावर यानि के इन पीके 2020 बेसिकली इन पीके क्या चीज है यह तीन चीजों का मुरकब है जिसके अंदर नाइट्रोजन, फास्पोरस, पोटाश होता है हमारे जो किसाम भाइन हैं उनको पता नहीं चलता हमारे जो बहुत सारे एंपीके ऐसे हैं किसी के अंदर नाइट्रोजन नहीं होती यानि कि वो पीके होता है किसी के अंदर पोटाश नहीं होती वो एंपी होती है ठीक है उनको पता नहीं चलता तो यह जो बोन बारे पास एक त्व प्रोडक्ट है वो हमारा imported प्रोड़क्ट है ठीक है हमर पास एगार पावर है ठीक है हमने इसकी परसंटेज 15-18 रखी है वह क्यों रखी है? वह इसलिए रखी है कि हमाइं गौर्मिंट जो रिस्टिक्शन होती है गौर्मिंट लेवल पे कि इनकी पर्सेंटेज कम रखी जाए ताकि कोई भी किसी भी रिजन की वज़ाए से कोई इस्व ना बने हम बेसिकली इसके अंदर 20-20-20 प्रोड़क्ट है लेकिन हमने उसको 15-18-18 मेंशन किया है सेफ साइट पर रखते हुए ये तीन चीजें इसके अंदर है नाइटरोजन 20 पीसद, पुटाश 20 पीसद, फासफ़ोरस 20 पीसद है और इसके बहुत सारी पर रिजर्ट्स है यह हर तरह की सब्जी के लिए समाम फरूट्स के उपर के सब के उपर यह नागी जो भी हमारी वस्मिटो उसकता है हमारे पास है 100 गराम, ऐसके बादaltetum तो उसके बाद 30. सब्सब्स के बाद़ आरी है फसल से अच्छी पैदावार और इसकी अज़ाइस गीरा यानि निट्रोजन, फासफोरस, पुटाश को मतवाजन फार्मूले से यही हासल की जा सकती है यानि कि हम अगर फसल को ये तीन चीज़ा देते हैं, नाट्रोजन भी, फासफोरस भी, पुटाश भी, तब ही हम उसकी अच्छी तरह पैदावार ले सकते हैं फसल जब बरहुतरी और फुलों की हालत पर होती है, इस वक्ट खुराग की जो अच्ज़ा की काफी मिकदार इसको जूरत पड़ती है और उस वक्ट पोदा ये सारी खुलाग खुराग मिलना उसके लिए जरूरी होता है इस वक्ट इसे पूरी मुस्सर खुराग देने के लिए नपी के अग्रो पावर का स्प्रे करें हमारा ये जो अग्रो पावर है, हम इसको क्यों इसकी औजाफी खुराग फुरी तोर पर दस्तियाब होता है करते हैं तो इसका जो रिजल्ट्स है वो फूरी मिलते हैं पानी में सो फीसद हल पजीर है, इसमें सिर्फ घजाई है एक महफूज खाद है और फसल पर कोई किसी किसम का बुरा असर नहीं डालती यह तकरीबान इसकी रिकमेंड़िट डोज जो है वो 500 ग्राम पर एकड़ है कोई 80 लिटर से 6 लिटर पानी में इसको स्टाबरी पे, बगाद पे, अमरूत, किन्नो, आम और तमाम किसंगी से सब्जियाद हैं, कपास है, गंदम है, आलू, और हर तरह की सब्जियों पे कर सकते हैं जब सब्जियों के पून निकले तब इसको स्प्रेय कर सकते हैं, फ्लड भी कर सकते हैं ठीक है, और यह अमारा इटली से भी इंपोर्ट चुदा है तो यह हमारे जितने भी पाकिस्तान में आउटलेट हैं, उनके ओपर फिजिकल अविलेबल है, हम कोशिश करते हैं कि हमारे जितनी भी प्रॉडक्स हैं, फाइन क्रॉप, केमिक इंडिस्ट्री की, सो फीसद कोशिश है कि एक तो उनके रेट्स कम से कम हो, जितना कम से कम हो सके फार्मर तक कम रेट्स में चीज़ पहुंचाई जाए, क्योंकि जो हमारा फार्मर है, वो इसलिए परशान है कि उसकी जो अदिवियात हैं, उसको फटलाइजर है, पेस्टिसाइड है, वो बड़े महिंगी रेट्स में उसको मिलता है, जब वो एंड में है, जब उसकी ओस आती है, वो कम आती है, जब जएधा भी आजए है, तो उसको उसको माधन नहीं मिलता है, उसको प्रॉफिट नहीं मिलता, हमारा जो इस स्ट्राइजर की आपक करेंचें, बहुत कम पराइस में फार्मर तक पहुंचें, च कहले ड्रیک्ट फार्मर को क्यों नहां दे दे? इस उस पे हासिल करने के लिए पूरे पाकिस्तान में कई भी जब चीज आपके पास ये प्रोड़क्ट पहुंच जाए तब पेमेंट करें। हमारी ये सहलत मुझूद है आप इन नमबर्स पे राब्ता कर सकते हैं। हमारी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया है। अगर कोई मलूमात मिली हैं तो हमारा इस चैनल जरूर सब्क्राइब कीजिएगा। थैंक यू अलाफिस।